जय हिंद दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे इस घटना चक्र के पुनरावलोकन सीरीज़ में, जिसमें लोग सामान्य भूगोल कर रहे हैं। और अभी हम लोग भारतीय भूगोल कर रहे हैं और इसका हम लोगों ने बारह सीरीज़ निकाल चुके हैं अभी तक हम लोग, और हम लोग पहुंच गए हैं अपनी सीरीज़ के अंतिम पड़ाव में। और यह है यहाँ पे करीब उद्योग के आसपास, उद्योग में हम लोग पहुँचे हुए हैं छब्बीस नंबर चैप्टर। और इसी तरह से सत्ताईस नंबर, अट्ठाईस नंबर, उनतीस नंबर, फिर इसे कंप्लीट करने के बाद हम लोग विश्व भूगोल शुरू करेंगे। और इस बुक को कंप्लीट होने के बाद हम लोग घटनाचक्र, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स और भी जो करंट अफेयर की किताब है उन्हें भी कंप्लीट करने वाले हैं। तो आप लोग बस हमारे साथ जुड़े रहें। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, क्योंकि आपके सपोर्ट से हम प्रोत्साहित होते हैं और हम और अच्छे अच्छे वीडियो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बनाकर लाते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उन लोगों तक जो इस बार का बीपीएससी भी सेवेंटी देने वाला है या फिर यूपीएससी प्री देने वाला है या फिर यूपीपीसीएस या कोई भी अन्य एग्जाम जिसमें Geography की अहम भूमिका होती है, उन तक इस उन लोगों तक इस वीडियो को जरूर पहुँचाएँ, ताकि भी उन्हें भी उन्हें भी इस वीडियो का लाभ मिल सके और वह भी इससे लाभान्वित हो सके। आइए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक से, जहां हम लोगों ने पिछले वीडियो लेक्चर में छोड़ा था। तो पिछले वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने 41 नंबर क्वेश्चन तक कर लिया था। आज हम लोग बयालीस नंबर क्वेश्चन से शुरू करने वाले हैं। तो आपसे बस ये अनुरोध है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएंगे आपको हमारी यह पहल कैसी लग रही है। आइए शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो इसमें देखना कौन सा गलत है। तो कोयाली गुजरात बिल्कुल सही है, नागपट्टनम आंध्र प्रदेश यह गलत है, नुमालीगढ़ असम यह बिल्कुल सही है और मनाली तमिलनाडु यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा, नागपट्टिनम आंध्र प्रदेश। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो मोरी झारखंड बिल्कुल सही है, अलवाय केरल यह भी सही है, धर्मापुरी उड़ीसा यह गलत है, कोयाली गुजरात यह सही है। तो सी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा, धर्मापुरी उड़ीसा। अगला है औद्योगिक इकाई और केंद्र सुमेलित करने के लिए दिया हुआ, आइए देख लेते हैं एक एक करके इसे। तो एटलस साइकिल कंपनी लिमिटेड यह है सोनापति चार नंबर, भारतीय अर्थ मूवर्स लिमिटेड यह है बेंगलुरु, फिर इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर्स यह है कलोल और नेशनल एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड यह है भुवनेश्वर। इसका है डी ऑप्शन चार एक तीन दो, चार एक तीन दो। अगला डायमंड पार्क क्या है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा, यह वे औद्योगिक केंद्र हैं जो हीरो हीरे हीरो सिंथेटिक जवाहरातों तथा आभूषणों के निर्माण और निर्यात को प्रोत्साहित करने के लिए बनाए गए हैं। फिर से डायमंड पार्क क्या है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा, यह वे औद्योगिक केंद्र हैं जो हीरो सिंथेटिक जवाहरातों तथा आभूषण के निर्माण एवं निर्यात को प्रोत्साहित करने के लिए बनाए गए हैं। अगला है फिर से सुमेलित करने के लिए प्रतिष्ठित व्यक्ति और कार्य क्षेत्र। तो आइए देखते हैं। तो बीवी राव हैं कुटकुट पालन, कुकुट पालन, सी के प्रहलाद हैं प्रबंधन विज्ञान, जॉन कुरियन यह है मत्स्य उद्योग अर्थशास्त्र और किरण कार्निक है सूचना प्रौद्योगिकी और प्रक्रिया सम, सामग्री सॉफ्टवेयर। डी ऑप्शन हो जाएगा चार चार पाँच दो तीन, चार पाँच दो तीन। अगला सम्मिलित करने के लिए व्यक्ति और संगठन, आइए देखते हैं। वी आर एस नटराजन, यह है मारुति उद्योग लिमिटेड, सॉरी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, नहीं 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 इसका है भारतीय अर्थ मूवर्स लिमिटेड, चार नंबर ऑप्शन। हाँ ये चार पाँच में गड़बड़ा गया, तो चार नंबर ऑप्शन है बी आर एस नटराजन, भारतीय earth movers limited. A K Puri, यह है ए के पुरी, भारतीय हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। अगला है वी तुलसीदास, यह है एयर इंडिया और जगदीश खट्टर हैं मारुति उद्योग लिमिटेड। बी ऑप्शन चार एक दो तीन, चार एक दो तीन। अगला है उच्च अधिकारी और संस्था, तो आइए इसे भी देख लेते हैं। सी पी जैन है N T P C, S Ramadorai हैं टी सी एस, सुनील अरोरा है इंडियन एयरलाइंस और विवेक पॉल है विप्रो टेक्नोलॉजी। सी ऑप्शन चार तीन सॉरी दो तीन एक चार, दो तीन एक चार। अगला फिर से सुमेलित करने के लिए दिया हुआ प्रतिष्ठित महिला और संस्था या उद्योग, तो आइए इसे एक एक करके देख लेते हैं। अमृता पाटिल, यह है राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड। अगला है अनु आगा, यह है थर्मेक्स लिमिटेड। अगला है मल्लिका श्रीनिवासन, यह है tractor and farm equipment limited. अगला है प्रिया पॉल, यह है पार्क होल्डर्स होटल्स। ये ऑप्शन एक चार पाँच दो, एक चार पाँच दो। अगला है पंजाब में कौन सा स्थान होजरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा लुधियाना। पंजाब में कौन सा स्थान होजरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा लुधियाना। अगला, भारत में निम्नलिखित उद्योगों में से कौन सा एक पानी का सबसे बड़ा उपभोक्ता है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा ताप शक्ति। भारत में निम्नलिखित उद्योगों में से कौन सा एक पानी का सबसे बड़ा उपभोक्ता है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा ताप शक्ति। अगला सुमेलित करने के लिए दिया हुआ है उद्योग और स्थान, तो आइए इसे मिलाते हैं। कागज हो जाएगा टीटागढ़, सीमेंट हो जाएगा लखेरी, लौह और इस्पात हो जाएगा भिलाई और खनिज तेल शोधक कारखाना हो जाएगा अंबाला मुकुल। बी ऑप्शन तीन चार दो एक, तीन चार दो एक। अगला फिर से सुमेलित करने के लिए है, आइए देखते हैं उद्योग और केंद्र दिया हुआ है। एल्यूमिनियम हो जाएगा जे के नगर, तांबा हो जाएगा मलाजखंड, जस्ता हो जाएगा टुंडू और जूट हो जाएगा भाटपाड़ा। बी ऑप्शन तीन एक दो, तीन एक दो चार, तीन एक दो चार। अगला प्रश्न, उद्योग और अवस्थिति दिया हुआ है, आइए देख लेते हैं। उर्वरक हो जाएगा श्रीनगर, श्री गंगानगर, कांच हो जाएगा जयपुर, सीमेंट हो जाएगा उदयपुर और कृत्रिम रेशम हो जाएगा कोटा। ये ऑप्शन चार तीन दो एक, चार तीन दो एक। फिर से उर्वरक हो जाएगा श्री गंगानगर, कांच हो जाएगा जयपुर, सीमेंट हो जाएगा उदयपुर और कृत्रिम रेशम हो जाएगा कोटा। अगला ऑप्शन सुमेलित करने के लिए फिर से है स्थान और उद्योग दिया हुआ है, आइए देख लेते हैं। बेंगलुरु हो जाएगा वायुयान, कोरबा हो जाएगा एल्युमिनियम, जमशेदपुर हो जाएगा लौह इस्पात और मलाजखंड हो जाएगा तांबा। डी ऑप्शन हो जाएगा तीन चार एक दो, तीन चार एक दो। अगला प्रश्न केंद्र और उद्योग दिया हुआ है, मिलाने मिलान करने के लिए देख लेते हैं। काकीनाडा हो जाएगा जूट, वरुधु वरुधी नगर हो जाएगा सूती वस्त्र, चन्ना पटना हो जाएगा रेशम और भदोही हो जाएगा कारपेट। सी ऑप्शन दो तीन चार एक, दो तीन चार एक। अगला, भारत के निम्नलिखित नगरों पर विचार कीजिए, उपयुक्त में से कौन सा पारंपरिक साड़ी वस्त्र उत्पादन के लिए सुविख्यात है? तो इसमें हो जाएगा बी ऑप्शन दो और तीन, मतलब चंदेरी और कांचीपुरम। भारत के निम्नलिखित नगरों पर विचार कीजिए, उपयुक्त में से कौन सा पारंपरिक साड़ी वस्त्र उद्योग उत्पादन के लिए सुविख्यात है? तो चंदेरी है और कांचीपुरम है। बी बी ऑप्शन दो और तीन। निम्नलिखित में से किसको या किनको भौगोलिक सूचना जियोग्राफिकल इंडिकेशन की स्थिति प्रदान की गई है? नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो आइए देख लेते हैं कौन सा इसमें सही है। बनारसी जरी और साड़ी बिल्कुल सही है। राजस्थानी दाल बाटी चूरमा यह गलत है। तिरुपति लड्डू यह बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन है एक और तीन, एक और तीन इसमें सही ऑप्शन है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो कोलकाता हुगली क्षेत्र टीटागढ़ बिल्कुल सही है। छोटा नागपुर क्षेत्र शिवकाशी यह गलत है। मुंबई पुणे क्षेत्र अंबरनाथ यह बिल्कुल सही है। अहमदाबाद बड़ौदा क्षेत्र भरूच यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन इसमें गलत है, छोटा नागपुर क्षेत्र शिवकाशी। भारत के निम्नलिखित औद्योगिक प्रदेशों में से किसमें शक्ति शिवकाशी केंद्र स्थित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मदुरई, कोयम्बतूर, बेंगलुरु प्रदेश। भारत के निम्नलिखित औद्योगिक प्रदेश में से किसमें शिवकाशी केंद्र स्थित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मदुरई, कोयम्बतूर, बेंगलुरु प्रदेश। मध्य प्रदेश में पीतमपुर को किसके लिए जाना जाता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा ऑटोमोबाइल। मध्य प्रदेश में पीतमपुर का किस को किसके लिए जाना जाता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा ऑटोमोबाइल के लिए। जे एस एम डी सी द्वारा स्थापित ग्रेनाइट पॉलिशिंग उद्योग अवस्थित है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा तुपुदान रांची, तुपुदाना रांची। J S M D C द्वारा स्थापित ग्रेनाइट पॉलिशिंग उद्योग अवस्थित है कहाँ? तो ए ऑप्शन आएगा तुपुदाना रांची में।
नेपानगर का संबंध किस उद्योग से है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा इसमें अखबारी कागज। नेपानगर का संबंध किस उद्योग से है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा अखबारी कागज के लिए। उर्वरक उद्योग के लिए कौन सा कच्चा माल नहीं है? तो नेफ्था है, जिप्सम है, सल्फर है, कॉस्टिक सोडा नहीं है। तो डी ऑप्शन इसमें हो जाएगा कॉस्टिक सोडा। निम्नलिखित में से कौन से खनिज का राजस्थान लगभग अकेला उत्पादन उत्पादक राज्य है? <clears throat> तो डी ऑप्शन हो जाएगा अ, सा और दा। देख लेते हैं, सीसा और जस्ता अयस्क, बेलोस्टोनाइट और सेलेनाइट, अ, सा और दा, डी ऑप्शन। अगला प्रश्न, डीजल लोकोमोटिव वर्क्स वाराणसी अब बनता या प्रदान करता है क्या? तो सी ऑप्शन हो जाएगा डीजल एवं बिजली इंजनों द्वारा। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स वाराणसी अब बनाता या प्रदान करता है क्या? तो डीजल एवं बिजली इंजन दोनों। निम्नलिखित पर निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है या देखना कौन सा सही है। तो भारत में राज्य सरकारों को गैर कोयला खदानों की नीलामी का अधिकार नहीं है, यह बिल्कुल गलत है। आंध्र प्रदेश एवं झारखंड में सोने की खदानें नहीं है, यह भी गलत है। राजस्थान में लौह अयस्क की खदानें हैं, यह बिल्कुल गलत, यह बिल्कुल सही है। तो इसमें डी ऑप्शन हो जाएगा केवल तीन। सितंबर 2019 में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा उद्घाटित सीमा पार तेल पाइपलाइन निम्नलिखित में से किन दो शहरों को जोड़ती है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा मोतिहारी तथा अमलेखगंज। सितंबर 2019 में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा उद्घाटित सीमा पार तेल पाइपलाइन निम्नलिखित में से किन दो शहरों को जोड़ती है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा मोतिहारी तथा अमलेखगंज। अगला चैप्टर है भारत के अनुसंधान केंद्र। तो इस पर जुड़े प्रश्नों को आइए हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। पहला प्रश्न यहाँ से शुरू होता है, दिए गए कच्चे रूपरेखा मानचित्र में एक से छह चिन्ह चिन्हित स्थानों में से निम्नलिखित में से ए बी सी डी अनुसंधान स्थानों को सुमेलित कीजिए। तो ए पहले पढ़ा जाता है कौन कौन सा। ए है केंद्रीय औद्योगिक अनुसंधान संस्था, बी है राष्ट्रीय मानचित्र एवं विषयक मानचित्र संगठन, सी है राष्ट्रीय समुद्री प्रौद्योगिक संस्थान और डी है शीतोष्ण वन अनुसंधान केंद्र। तो इसका आंसर ए हो जाएगा चार तीन दो छः। चार तीन दो छः देख लीजिए, चार है यहाँ यूपी में, तीन है बंगाल में, दो है तमिलनाडु में और छः है उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश, दोनों के बीच में हो सकता है बॉर्डर पे, या हिमाचल प्रदेश में होगा। अगला प्रश्न, उन्नीस सौ अट्ठासी में अंटार्कटिका महाद्वीप पर भारत ने अपना दूसरा वैज्ञानिक शोध केंद्र मैत्री स्थापित किया था। इस शोध केंद्र का प्रमुख कार्य क्या था? तो आइए देख लेते हैं, इसका प्रमुख कार्य था सी ऑप्शन समुद्री जैव शास्त्र। फिर से उन्नीस सौ अट्ठासी में अंटार्कटिका महाद्वीप पर भारत ने अपना दूसरा वैज्ञानिक शोध केंद्र मैत्री स्थापित किया था। इस शोध केंद्र का प्रमुख कार्य क्या था? तो सी ऑप्शन हो जाएगा समुद्री जैव शास्त्र। अंटार्कटिका में तीसरे भारतीय शोध केंद्र की आधारशिला जिस आधारशिला जिस नाम पर रखी गई वह है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा भारती। अंटार्कटिका में तीसरे भारतीय शोध केंद्र की आधारशिला जिस नाम में से रखी गई वह है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा भारती। दक्षिण गंगोत्री क्या है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा अंटार्कटिका में भारतीय शोध केंद्र। दक्षिण गंगोत्री क्या है? तो बी ऑप्शन अंटार्कटिका में भारतीय शोध केंद्र। निम्न में से किसे दक्षिण गंगोत्री के नाम से जाना जाता है? तो सी ऑप्शन होगा भारत का प्रथम अंटार्कटिक शोध केंद्र। निम्नलिखित में से किसे दक्षिण गंगोत्री के नाम से जाना जाता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा भारत का प्रथम अंटार्कटिक शोध केंद्र। International copper research institute for semi arid tropics I C R I C T स्थित है कहाँ? तो डी ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद में। International copper research institute for semi arid tropics I R I C R I S T स्थित है कहाँ? तो डी ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद में। अगला प्रश्न, वह स्थान जहाँ केंद्रीय शुष्क भूमि खेती अनुसंधान संस्था विद्यमान है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद। वह स्थान जहाँ केंद्रीय शुष्क भूमि खेती अनुसंधान संस्था विद्यमान है कहाँ? तो डी ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद में। केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संस्था श्रीडा अवस्थित है कहाँ? तो ए ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद में। केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संस्था श्रीडा अवस्थित है कहाँ? तो ए ऑप्शन हो जाएगा <coughs> हैदराबाद में। <coughs> केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संस्था स्थित है कहाँ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद में। केंद्रीय शुष्क भूमि कृषि अनुसंधान संस्था स्थित है कहाँ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद में। केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्था स्थित है तो सी ऑप्शन हो जाएगा बीकानेर में। केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्था स्थित है कहाँ? तो सी ऑप्शन बीकानेर में। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी स्थित है तो बी ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद में। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी अवस्थित है कहाँ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद में। राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्था स्थित है तो बी ऑप्शन जयपुर में। राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्था स्थित है कहाँ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा जयपुर में। Central food technology research institute कहाँ स्थित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मैसूर में। Central food technology research institute कहाँ स्थित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मैसूर में। यहाँ पे मिलान करने के लिए दिया हुआ सूची एक को सूची दो से आइए मिलाते हैं। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान केंद्र यह है संस्था यह है नागपुर में। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्था यह है मैसूर में। केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्था है शिमला में और केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्था है राजामुंद्री में। बी ऑप्शन दो चार तीन एक, दो चार तीन एक। फिर से राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्था है नागपुर में। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्था है मैसूर में। केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्था है ना शिमला में और केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्था है राजामुंद्री में।
शासकीय वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र अवस्थित है तो बी ऑप्शन हो जाएगा झांसी में। शासकीय वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र अवस्थित है कहाँ? बी ऑप्शन हो जाएगा झांसी में। राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र स्थित है तो बी ऑप्शन हो जाएगा झांसी में। राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र स्थित है कहाँ? बी ऑप्शन झांसी में। खेतों में प्रयुक्त होने वाले औजारों और मशीनों पर शोध और विकास कार्य सेंट्रल इंस्टीट्यूट फॉर इंजीनियरिंग द्वारा किया जा रहा है, जो स्थित है कहाँ? तो बी ऑप्शन भोपाल में। खेतों में प्रयुक्त होने वाले औजारों और मशीनों पर शोध और विकास कार्य सेंट्रल इंस्टीट्यूट फॉर इंजीनियरिंग द्वारा किया जा रहा है, जो स्थित है कहाँ? तो बी ऑप्शन भोपाल में। अगला भारतीय चावल शोध संस्था स्थित है कहाँ? तो इसका आंसर स्टार मार्क है, आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसे पढ़ सकते हैं। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा करनाल में। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो बी ऑप्शन करनाल में। राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्था स्थित है तो डी ऑप्शन हो जाएगा करनाल। राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्था स्थित है कहाँ? तो डी ऑप्शन हो जाएगा करनाल में। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्था स्थित है ए ऑप्शन करनाल में। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्था स्थित है कहाँ? तो ए ऑप्शन हो जाएगा करनाल में। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्था स्थित है कहाँ? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कानपुर में। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्था स्थित है कहाँ? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कानपुर में। भारतीय शाक भाजी अनुसंधान संस्था स्थित है तो सी ऑप्शन वाराणसी में। भारतीय शाक भाजी अनुसंधान संस्था स्थित है कहाँ? तो सी ऑप्शन हो जाएगा वाराणसी में। निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्था स्थित है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा वाराणसी में। निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्था स्थित है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा वाराणसी में। केंद्रीय औद्योगिक वानिकी संस्था अवस्थित है कहाँ? तो सी ऑप्शन लखनऊ में। केंद्रीय औद्योगिक वानिकी संस्था अवस्थित है कहाँ? सी ऑप्शन लखनऊ में। इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस का मुख्यालय अवस्थित है सी ऑप्शन नागपुर में। इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस का मुख्यालय अवस्थित है कहाँ? तो सी ऑप्शन नागपुर में। केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान स्थित है कहाँ? तो बी ऑप्शन होगा धनबाद में। केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्था स्थित है कहाँ? तो बी ऑप्शन धनबाद में। भारतीय हीरा संस्थान किस कहाँ स्थित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सूरत में। भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा जयपुर में। राष्ट्रीय दुग्ध विकास बोर्ड की स्थिति निम्न में से है तो ए ऑप्शन हो जाएगा आनंद। राष्ट्रीय दुग्ध विकास बोर्ड की स्थिति निम्न में है तो ए ऑप्शन हो जाएगा आनंद। भारतीय घास एवं चारा अनुसंधान संस्था स्थित है तो डी ऑप्शन हो जाएगा झांसी में। भारतीय घास एवं चारा अनुसंधान संस्था स्थित है कहाँ? तो डी ऑप्शन झांसी में, झांसी में। भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्था कहाँ स्थित है? तो बी ऑप्शन होगा झांसी। भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्था कहाँ स्थित है? तो बी ऑप्शन झांसी में। भारतीय बागवानी विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा सोलन, हिमाचल प्रदेश। भारतीय बागवानी विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो डी ऑप्शन होगा सोलन, हिमाचल प्रदेश। सुमेलित करने के लिए दिया हुआ संस्था और स्थान, तो आइए मिलान करते हैं क्या करके। राष्ट्रीय शर्करा संस्थान यह है कानपुर में।
मिश्र धातु निगम लिमिटेड यह है हैदराबाद में। सैन्य विधि संस्थान यह है कामटी में और राष्ट्रीय अखंडता संस्थान यह है देहरादून में। डी ऑप्शन पाँच चार दो तीन, पाँच चार दो तीन। फिर से देखते हैं। राष्ट्रीय शर्करा संस्थान यह है कानपुर में। मिश्रित धातु निगम लिमिटेड यह है हैदराबाद में। सैन्य विधि संस्थान यह है काउंटी में और राष्ट्रीय अखंडता संस्थान है पुणे में। अगला प्रश्न, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्था स्थित है, ए ऑप्शन हो जाएगा लखनऊ में। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्था स्थित है कहाँ? ए ऑप्शन लखनऊ में। सुमेलित करने के लिए अगला प्रश्न दिया हुआ सूची एक को सूची दो से आइए मिलान करते हैं एक एक करके। केंद्रीय धान अनुसंधान संस्था यह स्थित है कटक में। खेती प्रणाली अनुसंधान निदेश निदेशालय यह है मेरठ में। भारतीय मृदा विज्ञान संस्था यह है भोपाल में और शाक्य वाग्यनी का राष्ट्रीय शोध केंद्र यह है झांसी में। ए ऑप्शन तीन चार दो एक, तीन चार दो एक। फिर से केंद्रीय धान अनुसंधान संस्था यह है कटक में। खेती प्रणाली अनुसंधान निदेशालय यह है मेरठ में। भारतीय मृदा विज्ञान संस्था यह है भोपाल में और शास्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र है झांसी में। राष्ट्रीय एटलस और थीमेटिक मानचित्र संगठन स्थित है तो डी ऑप्शन होगा कोलकाता में। राष्ट्रीय एटलस और थीमेटिक मानचित्र संगठन स्थित है कहाँ? डी ऑप्शन कोलकाता में। निम्नलिखित में से किसमें नेचुरल हिस्ट्री का राष्ट्रीय संगठन संग्रहालय नहीं है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा हैदराबाद। निम्नलिखित में से किसमें नेचुरल हिस्ट्री का राष्ट्रीय संग्रहालय नहीं है? तो हैदराबाद में नहीं है, बाकी मैसूर, भुवनेश्वर और भोपाल में है। अगला मिलान करने के लिए दिया हुआ सूची एक को सूची दो से आइए मिलान करते हैं। सी एस एस आर आई यह है करनाल में, C T C R I यह है त्रिवेंद्रम में, आई आर आर आई यह है मनीला में और सी ए जे आर आई यह है जोधपुर में। बी ऑप्शन चार तीन एक दो, चार तीन एक दो। यहाँ सबका फुल फॉर्म आप लोग देख सकते हैं किसका क्या फुल फॉर्म है। आइए नीचे चलते हैं। पौधा संरक्षण संगठ संगरोध एवं भंडारण निर्देशालय अवस्थित है कहाँ? तो सी ऑप्शन फरीदाबाद में। पौधा संरक्षण संगरोध एवं भंडारण निर्देशालय स्थित है कहाँ? तो सी ऑप्शन होगा फरीदाबाद में। यहाँ पर सुमेलित करने के लिए दिया हुआ है फसलों के परियोजना निर्देशालय और स्थान कहाँ जहाँ स्थित है। तो आइए देखते हैं। डी आर आर यह है हैदराबाद में, डी डब्ल्यू आर यह है करनाल में, डी एम आर यह है नई दिल्ली में और डी पी आर यह है कानपुर में। फिर से डी आर आर यह स्थित है हैदराबाद में, डी डब्ल्यू आर यह है करनाल में, डी एम आर यह है नई दिल्ली में और डी पी आर है कानपुर में।
अगला सूची एक को सूची से दो से मिलान करने के लिए फिर से स्थान संस्थान दिया हुआ है और स्थिति दी हुई है। इसका आंसर स्टार मार्क दिया हुआ है, आप लोग चाहे तो इसे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसे देख सकते हैं अच्छे तरीके से। आइए अगला प्रश्न पर चलते हैं। राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र एन सी ओ एफ स्थित है कहाँ? तो डी ऑप्शन आएगा गाजियाबाद में। राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र एन सी ओ एफ स्थित है कहाँ? तो गाजियाबाद में। निम्नलिखित में युगों में से कौन सुमेलित नहीं है? तो कौन सा इसमें गलत है, आइए देखते हैं। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्था वाराणसी में, यह बिल्कुल सही है। केंद्रीय उपोष्ण उद्योग अनुसंधान संस्था श्रीनगर, यह गलत है। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्था लखनऊ, यह बिल्कुल सही है। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्था कानपुर, यह भी बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन इसमें गलत है, कौन सा? तो केंद्रीय उपोष्ण उद्योग अनुसंधान संस्था श्रीनगर, यह गलत है। अगला, निम्नलिखित भारतीय मौसम मुख्यालयों को उनकी स्थापना के कालानुसार कालानुसार में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट से अपने सही उत्तर का चयन कीजिए। तो सबसे पहले हुआ था कोलकाता, फिर शिमला, फिर पुणे, फिर नई Delhi. D option B C D A, B C D A, फिर से पहले कोलकाता, फिर शिमला, फिर पुणे, फिर नई दिल्ली। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आई एस ए का सचिवालय वर्तमान में निम्नलिखित किस स्थान पर स्थित है? तो सी ऑप्शन है गुरुग्राम। अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन आई एस ए का सचिवालय वर्तमान में निम्नलिखित किस स्थान पर स्थित है? तो सी ऑप्शन गुरुग्राम में। भारतीय भाषाओं का केंद्रीय संस्थान निम्नलिखित में से किस स्थान पर अवस्थित है? तो बी ऑप्शन रहेगा मैसूर। भारतीय भाषाओं का केंद्रीय संस्थान निम्नलिखित में से किस स्थान पर अवस्थित है? तो बी ऑप्शन मैसूर। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्था का बकरियों पर शोध का केंद्र संस्थान स्थित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा मखदूम मथुरा में। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान का बकरियों पर शोध का केंद्र केंद्रीय संस्थान स्थित है कहाँ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा मखदूम मथुरा में। उन्नीस सौ चौहत्तर में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुई थी? तो डी ऑप्शन हो जाएगा पौंडीचेरी में। उन्नीस सौ चौहत्तर में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुई थी? तो डी ऑप्शन हो जाएगा पौंडीचेरी में। भारतवर्ष में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना की गई थी? तो सी ऑप्शन हो जाएगा उन्नीस सौ चौहत्तर में। भारतवर्ष में प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र की स्थापना की गई थी? तो सी ऑप्शन उन्नीस सौ चौहत्तर में। सामाजिक वानिकी और पर्यावरण पुनर्वासन केंद्र भारत के निम्नलिखित में से किस नगर में अवस्थित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा प्रयागराज। सामाजिक वानिकी और पर्यावरण पुनर्वासन केंद्र भारत के निम्नलिखित में से किस नगर में अवस्थित है? तो बी ऑप्शन प्रयागराज में। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो संस्थान दिया हुआ है और अवस्थिति दी हुई है। अंतर्राष्ट्रीय साक्ष्य वानिकी अनुसंधान केंद्र नैरोबी बिल्कुल सही है। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल यह भी बिल्कुल सही है। केंद्रीय शास्त्र वानिकी अनुसंधान संस्थान वांदा यह गलत है। टाटा ऊर्जा अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली यह बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा, केंद्रीय शास्त्र वानिकी अनुसंधान संस्था बांदा।
अगला प्रश्न, औद्योगिक एवं वानिकी विश्वविद्यालय स्थित है तो बी ऑप्शन सोलन में। औद्योगिक एवं वानिकी विश्वविद्यालय स्थित है कहाँ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सोलन में। भारतीय सुदूर संवेदन संस्थान स्थित है तो डी ऑप्शन होगा देहरादून। भारतीय सुदूर संवेदन संस्थान स्थित है कहाँ? तो डी ऑप्शन होगा देहरादून। वीवी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान स्थित है कहाँ? तो ए ऑप्शन नोएडा में। वीवी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान स्थित है कहाँ? तो ए ऑप्शन नोएडा में। राष्ट्रीय विजयी मसाला अनुसंधान केंद्र स्थित है तो ए ऑप्शन हो जाएगा डुम डुमाडा अजमेर में। राष्ट्रीय विजयी मसाला अनुसंधान केंद्र स्थित है कहाँ? तो ए ऑप्शन डुमाडा अजमेर में। निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी भारत में कृषि सामानों के निर्यात में सम्मिलित नहीं है या सहभागी नहीं है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा इफ्को। निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी भारत में कृषि सामानों के निर्यात में सम्मिलित नहीं है या सहभागी नहीं है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा इफ्को। और यह चैप्टर यहीं पर समाप्त होता है। अगला चैप्टर हमारा है परिवहन, जिसमें पहला है सड़क परिवहन। तो आइए इससे जुड़े प्रश्नों को देख लेते हैं। यहाँ पे एक बार भारत के मानचित्र में मुख्य राजमार्गों को देख सकते हैं, मुख्य राष्ट्रीय राजमार्गों को, नॉर्थ साउथ कॉरिडोर, फिर गोल्डन क्वाड्रिलेटरल कॉरिडोर। आइए देखते हैं इससे जुड़े प्रश्नों को। भारत में देश का कुल यातायात में सड़क यातायात का भाग है तो बी ऑप्शन हो जाएगा साठ परसेंट। भारत में देश के कुल यातायात में सड़क यातायात का भाग कितना है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा साठ परसेंट। भारत में कुल कितने राष्ट्रीय राजमार्ग और उसकी कुल लंबाई तकरीबन कितनी है? तो डी ऑप्शन चौंसठ और चालीस हज़ार किलोमीटर। देखिए ये सब डाटा चेंज हो जाएगा क्योंकि ये सब डाटा करंट का डाटा है, तो सड़कें डेली बन रही है इसी और नए नए राजमार्ग बन रहे हैं, तो ये सब डाटा चेंज हो जाएगा। तो ऐसा मतलब इसे याद नहीं रखिएगा कि यही है एग्जैक्ट फिगर, चेंज होते रहता है, तो आप लोग करंट अफेयर से इसे सब्सटैंशिएट करते रहिएगा। भारत की सबसे लंबी राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सी है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा राष्ट्रीय राजमार्ग सेवन। भारत की सबसे लंबी राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सी है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा राष्ट्रीय राजमार्ग सेवन। राष्ट्रीय मार्ग क्रमांक चार निम्नलिखित से होकर जाता है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु। राष्ट्रीय मार्ग क्रमांक चार निम्नलिखित में से होकर जाता है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु। राष्ट्रीय महामार्ग संख्या चार नहीं गुजरती है, तो इसका आंसर स्टार मार्क दिया हुआ है, आप लोग चाहें तो इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पढ़ सकते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। राष्ट्रीय राजमार्ग है और इससे जुड़े शहर हैं, उपयुक्त में से कौन से युग्म सही सुमेलित हैं? तो एन एच फोर चेन्नई और हैदराबाद यह गलत है, एन एच सिक्स मुंबई और कोलकाता यह भी गलत है, एन एच फिफ्टीन अहमदाबाद और जोधपुर यह भी गलत है। तो डी ऑप्शन इसमें हो जाएगा कोई नहीं, मतलब कोई भी इसमें सही नहीं है, तीनों के तीनों ऑप्शन गलत हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों की सर्वाधिक लंबाई पाई जाती है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा उत्तर प्रदेश। निम्नलिखित में से किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्गों की सर्वाधिक लंबाई पाई जाती है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा उत्तर प्रदेश। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें प्रांतीय राजमार्गों का सड़क की सकल लंबाई सबसे अधिक है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें प्रांतीय राजमार्गों की सकल लंबाई सबसे अधिक है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र।
अगला प्रश्न, भारत के किस राज्य में प्रदेश राजमार्ग की लंबाई सर्वाधिक है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र। भारत के किस राज्य में प्रदेश राजमार्ग की लंबाई सबसे अधिक है? तो डी ऑप्शन होगा महाराष्ट्र। राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सही है? सही उत्तर का चयन कर नीचे दिए गए कोड से कोड से कीजिए। तो इसमें देखना कौन कौन सा सही है। तो यह दिल्ली, मुंबई एवं कोलकाता को जोड़ता है, यह गलत है। इसकी कुल लंबाई पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस किलोमीटर है, यह बिल्कुल सही है। उत्तर दक्षिण गलियारा श्रीनगर कन्याकुमारी को जोड़ता है, यह भी बिल्कुल सही है। पूर्व पश्चिम गलियारा सिलचर से द्वारका को जोड़ता है, यह गलत है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा दो और तीन इसमें सही है। फिर से पढ़ते हैं, इसकी कुल लंबाई पाँच हज़ार आठ सौ छियालीस किलोमीटर है, यह बिल्कुल सही है। उत्तर दक्षिण गलियारा श्रीनगर कन्याकुमारी को जोड़ता है, यह भी सही है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा दो और तीन इसमें सही है। स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा राजमार्ग से। स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध किसके विकास से है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा राजमार्ग से। भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है तो ए ऑप्शन हो जाएगा दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता को। भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है किसे? तो ए ऑप्शन हो जाएगा दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को। स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना। स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना। अगला, प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना संबंधित है किससे? तो डी ऑप्शन हो जाएगा राजमार्गों के विकास से। प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना संबंधित है किससे? तो डी ऑप्शन हो जाएगा राजमार्गों के विकास से। प्रस्तावित पूर्व पश्चिम एवं उत्तर दक्षिण एक्सप्रेसवे राजमार्ग एक दूसरे को काटती है कहाँ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा झांसी में। प्रस्तावित पूर्व पश्चिम एवं उत्तर दक्षिण एक्सप्रेसवे राजमार्ग एक दूसरे को काटते हैं कहाँ? तो बी ऑप्शन हो जाएगा झांसी में। स्वर्णिम चतुर्भुज का पूर्वी पश्चिम गलियारा निम्नलिखित में से किन केंद्र या नाभिक से नाभिक को जोड़ता है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा सिलचर एवं पोरबंदर को। स्वर्णिम चतुर्भुज के पूर्व पश्चिम गलियारा निम्नलिखित में से किन केंद्र या नाभिक को जोड़ता है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा सिलचर एवं पोरबंदर को। उत्तर प्रदेश व पूर्व पश्चिम कॉरिडोर सुपर हाईवे का मिलन कस्बा है, डी ऑप्शन हो जाएगा झांसी। उत्तर पश्चिम व पूर्व उत्तर प्रदेश व पूर्व पश्चिम कॉरिडोर सुपर हाईवे का मिलन कस्बा कहाँ है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा झांसी। दो राष्ट्रीय मार्ग दो राष्ट्रीय राजमार्ग कन्याकुमारी श्रीनगर राजमार्ग एवं पोरबंदर सिलचर राजमार्ग जो राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के अंतर्गत निर्मित हो रहे हैं, एक दूसरे से मिलते हैं कहाँ? तो सी ऑप्शन हो जाएगा झांसी में। दो राष्ट्रीय राजमार्ग कन्याकुमारी श्रीनगर राजमार्ग एवं पोरबंदर सिलचर राजमार्ग जो राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के अंतर्गत निर्मित हो रहे हैं, एक दूसरे से मिलते हैं कहाँ? तो सी ऑप्शन हो जाएगा झांसी में। उत्तर दक्षिण गलियारे नॉर्थ साउथ कॉरिडोर पर स्थित निम्नलिखित नगरों नगरों को उत्तर से दक्षिण के क्रम में व्यवस्थित करते हुए सही उत्तर का चयन कर नीचे दिए गए कूट से कीजिए। देखना क्या है? तो पहला है आगरा, फिर है ग्वालियर, फिर है नागपुर, फिर है Krishnagiri. A option B D A C. फिर पहले फिर से देखते हैं, पहला है आगरा, फिर है ग्वालियर, फिर है नागपुर, फिर है कृष्णगिरी। अगला, निम्नलिखित में से कौन उत्तर दक्षिण गलियारे पर स्थित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा आगरा। निम्नलिखित में से कौन उत्तर दक्षिण गलियारे पर अवस्थित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा आगरा। निम्नलिखित नगर युगों में से कौन सा एक हाल ही में छः पथ एक्सप्रेसवे मार्ग द्वारा संबंधित संबंध किया गया है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मुंबई तथा थाने, सॉरी मुंबई तथा पुणे। निम्नलिखित नगर युगों में से कौन सा एक हाल ही में छः पथ एक्सप्रेस मार्ग द्वारा संबंध किया गया है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मुंबई तथा पुणे। निम्नलिखित में से कौन सा नगर राष्ट्रीय राजमार्ग तीन से नहीं जुड़ा है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा भोपाल। निम्नलिखित में से कौन सा नगर राष्ट्रीय राजमार्ग तीन से नहीं जुड़ा है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा भोपाल। बाकी आगरा, धुले और ग्वालियर जुड़ा हुआ है। अगला, प्रधानमंत्री ग्राम की ग्राम सड़क योजना है। डी ऑप्शन उन गांवों में सामुदायिक जीवन के विकास हेतु जो सड़क से भली भांति संबंध नहीं है। प्रधानमंत्री की ग्राम सड़क योजना क्या है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा उन गांवों में सामुदायिक जीवन के विकास हेतु जो सड़क से भली भांति संबंधित नहीं है। निम्नलिखित भारतीय राज्य राज्यों को उनके प्रति सौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में उनकी भूतल मार्गों की लंबाई के अवरोही क्रम में सही अनुक्रम क्या है? नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो डी ऑप्शन हो जाएगा तीन चार दो एक। पहले हो जाएगा पंजाब, फिर हो जाएगा तमिलनाडु, फिर हो जाएगा महाराष्ट्र, फिर हो जाएगा हरियाणा। डी ऑप्शन तीन चार दो एक। अगला, भारत परिवहन प्रणालियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इनमें से कौन सा कथन सही है? तो सही कथन देखना है क्या है। तो पहला, भारतीय रेलवे प्रणाली विश्व की सबसे बड़ी है, यह बिल्कुल गलत है। राष्ट्रीय राजमार्ग संपूर्ण सड़क परियोजना परिवहन आवश्यकता के 45 प्रतिशत की पूर्ति करता है, यह बिल्कुल सही है। राज्यों में केरल की भूतल मार्ग सघनता उच्चतम है, यह गलत है। राष्ट्रीय मार्ग राजमार्ग संख्या सात देश की सबसे लंबी राजमार्ग है, यह बिल्कुल सही है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा दो और चार इसमें सही है। फिर से देखते हैं, राष्ट्रीय राजमार्ग संपूर्ण सड़क परिवहन आवश्यकता के 45 प्रतिशत की पूर्ति करता है, यह बिल्कुल सही है। और राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सात देश की सबसे बड़ी राजमार्ग है, यह भी सही है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा दो और चार। अमृतसर से दिल्ली होकर कोलकाता तक को राष्ट्रीय राजमार्ग की संख्या है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा दो। अमृतसर से दिल्ली होकर कलकत्ता तक के राष्ट्रीय राजमार्ग की संख्या कितनी है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा दो। भारत का चालीस प्रतिशत सड़क परिवहन होता है, ए ऑप्शन राष्ट्रीय राजमार्ग से। <clears throat> भारत का चालीस प्रतिशत सड़क परिवहन होता है किससे? तो ए ऑप्शन हो जाएगा राष्ट्रीय राजमार्ग से। निम्नलिखित राष्ट्रीय राजमार्गों में से किसकी मध्य प्रदेश में लंबाई सर्वाधिक है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा N H three Agra Gwalior Dewas Mumbai. निम्नलिखित राष्ट्रीय राजमार्गों में से किसकी मध्य प्रदेश से दिल्ली से लम मध्य प्रदेश में लंबाई सर्वाधिक है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा N H three Agra Gwalior देवा देवास मुंबई। निम्नलिखित राष्ट्रमार्गों में से किसकी सबसे अधिक लंबाई है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कोलकाता हजीरा का। निम्नलिखित राष्ट्र राजमार्ग राष्ट्रीय मार्गों में से किसकी सबसे अधिक लंबाई है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा कोलकाता हजीरा का। निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो हल्दिया इलाहाबाद राष्ट्रीय राजमार्ग बिल्कुल सही है। हल्दिया इलाहाबाद राष्ट्रीय जलमार्ग बिल्कुल सही है। नासिक पुणे राष्ट्रीय राजमार्ग पचास यह भी सही है। दुर्गापुर कोलकाता एक्सप्रेसवे राजमार्ग यह भी सही है। हैदराबाद दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय यह गलत है, तो डी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। हैदराबाद दक्षिण मध्य रेलवे का मुख्यालय है।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित राज्यों को उनके राष्ट्रीय राजमार्ग की लंबाई के आधार पर अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। तो सबसे पहले हो जाएगा नागालैंड, फिर हो जाएगा, सॉरी, सबसे पहले हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश, फिर नागालैंड, फिर मिजोरम, फिर सिक्किम। बी ऑप्शन एक दो तीन चार। फिर से पहले अरुणाचल प्रदेश होगा, फिर नागालैंड, फिर मिजोरम, फिर सिक्किम। बी ऑप्शन एक दो तीन चार। जवाहर सुरंग कहाँ से गुजरती है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बनिहाल। जवाहर सुरंग कहाँ से गुजरती है? तो बी ऑप्शन बनिहाल से। यदि आप कोहिमा से कोयट्टम की यात्रा सड़क मार्ग से करते हैं तो आपको मूल स्थान से गंतव्य स्थान को मिलाकर भारत के अंदर कम से कम कितने राज्यों से होकर गुजरना पड़ेगा? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सात। फिर से, यदि आप कोहिमा से कोयट्टम की यात्रा सड़क मार्ग से करते हैं तो आपको मूल स्थान और गंतव्य स्थान को मिलाकर भारत के अंदर कम से कम कितने राज्यों से होकर गुजरना होगा? तो बी ऑप्शन हो जाएगा सात। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग मध्य प्रदेश राज्य से नहीं गुजरता है? तो इसका आंसर स्टार मार्क दिया हुआ है, आप लोग चाहे तो इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पढ़ सकते हैं। इंदौर से जयपुर को जोड़ने वाली राष्ट्रीय राजमार्ग का संशोधित नंबर क्या है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा बावन। इंदौर से जयपुर को जोड़ने वाली राष्ट्रीय राजमार्ग का संशोधित नंबर क्या है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा बावन। भारत के किस राज्य में सड़कों का घनत्व सर्वाधिक है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा केरल। भारत के किस राज्य में सड़कों का घनत्व सर्वाधिक है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा केरल। यहाँ पर सुमेलित करने के लिए दिया हुआ है राष्ट्रीय राजमार्ग और गुजरता है कहाँ से, तो आइए देख लेते हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग तीस यह गुजरता है जबलपुर से। राष्ट्रीय राजमार्ग उनचालीस यह गुजरता है खजुराहो से। राष्ट्रीय राजमार्ग छियालीस यह गुजरता है भोपाल से। और राष्ट्रीय राजमार्ग चौवालीस यह गुजरता है सागर से। सी ऑप्शन चार एक दो तीन, चार एक दो तीन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सड़कों की लंबाई में भारत का प्रथम पायदान पर है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र। निम्नलिखित राज्यों में से कौन सड़कों की लंबाई में भारत में प्रथम पायदान पर है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा महाराष्ट्र। अब अगला रेल परिवहन, आइए इसे भी देख लेते हैं, इससे जुड़े प्रश्नों को। यहाँ पे देखिए रेलवे के बारे में दिया हुआ है, आप लोग भारत के प्रमुख रेल मार्ग को देख सकते हैं और इसके जुड़े मुख्यालय को भी देख सकते हैं। आइए पहला प्रश्न शुरुआत करते हैं इसका। भारत में सबसे पहले रेल मार्ग तैयार हुआ था, तो ये ऑप्शन हो जाएगा अठारह सौ तिरपन में। भारत में सबसे पहले रेल मार्ग तैयार हुआ था कहाँ? तो ए ऑप्शन हो जाएगा अठारह सौ तिरपन में। भारत की पहली रेलवे लाइन किन स्थानों के बीच चलाई गई थी? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मुंबई से थाने के बीच उन्नीस सौ तिरपन में। भारत की पहले रेलवे लाइन किन स्थानों के बीच चलाई गई थी? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मुंबई थाने के बीच अठारह सौ तिरपन में। भारत में प्रथम बार रेल कब चली? तो बी ऑप्शन अठारह सौ तिरपन। भारत में प्रथम बार रेल कब चली? तो बी ऑप्शन अठारह सौ तिरपन। बड़ी लाइन की दो पटरियों के बीच की दूरी होती है, तो बी ऑप्शन साढ़े पाँच फीट। बड़ी लाइन की दो पटरियों के बीच की दूरी कितनी होती है? तो बी ऑप्शन साढ़े पाँच फीट। गोरखपुर में से मुंबई की रेल यात्रा की न्यूनतम दूरी वाला मार्ग है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा इसमें इलाहाबाद होकर। गोरखपुर से मुंबई की रेल यात्रा की न्यूनतम दूरी वाला मार्ग क्या है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा इलाहाबाद होकर।
भारत के रेल मंत्रालय की बुलेट ट्रेन चलाने की योजना है मध्य किसके? तो ए ऑप्शन मुंबई अहमदाबाद के मध्य। भारत के रेल मंत्रालय के बुलेट ट्रेन चलाने की योजना मध्य है किसके? तो मुंबई इलाहाबाद के मध्य। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सम्मिलित नहीं है? तो रेलवे जोन दिया हुआ है, मुख्यालय दिया हुआ है। तो उत्तर पूर्वी रेलवे के लिए गोरखपुर बिल्कुल सही है, दक्षिण पूर्व रेल के लिए भुवनेश्वर यह गलत है, पूर्वी रेलवे के लिए कोलकाता बिल्कुल सही है, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के लिए बिलासपुर यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा मेल सही नहीं है? तो सेंट्रल रेलवे मुंबई बिल्कुल सही, वेस्टर्न रेलवे चर्चगेट यह भी सही, नॉर्थ फ्रंटियर रेलवे प्रयागराज यह गलत है, south eastern railway garden reach Kolkata बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा, नॉर्थ फ्रंटियर रेलवे प्रयागराज यह गलत है। दक्षिण पूर्वी रेलवे का मुख्यालय है तो डी ऑप्शन होगा कोलकाता। दक्षिण पूर्वी रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो डी ऑप्शन कोलकाता। भारतीय रेल से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो आइए देख लेते हैं सही कथन कौन सा है। उत्तर पश्चिम रेलवे का मुख्यालय जोधपुर में स्थित है, यह गलत है। इंटररेल पास एक इच्छानुसार यात्रा टिकट विशेषतः स्वतंत्रता सेनानी तथा भारत के किसी खेल में प्रतिनिधित्व करने वाले खिलाड़ियों के लिए उपलब्ध है, यह बिल्कुल गलत है। फेरी क्ली क्लीविन विश्व के सबसे पुराने फेरी क्वीन विश्व के सबसे पुराने चालू इंजन का प्रयोग करने वाली गाड़ी है तथा भारतीय रेलवे इसके द्वारा वाणिज्य वन्य जीव तथा विरासत स्थलों की यात्रा आयोजित करती है, यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन रहेगा केवल तीन इसमें सही है। फिर से पढ़ते हैं, फेरी क्वीन विश्व की सबसे पुरानी चालू इंजन के को प्रयोग करने वाली गाड़ी है तथा भारतीय रेलवे इसके द्वारा वाणिज्य तथा विरासत स्थलों की यात्रा आयोजित करती है, यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन रहेगा केवल तीन इसमें सही है। अगला प्रश्न, रेलवे का जोन मुख्यालय हाजीपुर स्थित है, तो डी ऑप्शन बिहार में। रेलवे का जोन मुख्यालय हाजीपुर स्थित है कहाँ? तो डी ऑप्शन हो जाएगा बिहार में। उत्तर मध्य रेलवे जोन क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा इलाहाबाद। उत्तर मध्य रेलवे जोन क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा इलाहाबाद में। यहाँ पे मानचित्र दिया हुआ है, दिल्ली और कराची शायद दिया हुआ है, भुज कराची। इससे जुड़े प्रश्न को देखते हैं। दिल्ली से चल चले दो पर्यटक, जिसमें से एक को कराची जाना है और दूसरे को भुज, साथी की तलाश में है, जो जिस रेलवे जंक्शन तक वे साथ चल सकते हैं वह मानचित्र में दर्शाया गया है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा बालोतारा, बालोतारा तक वह साथ जा सकते हैं। अगला प्रश्न, यद्यपि रेलवे भारत की सबसे अधिक व्यापक परिवहन संसा-, संसाधन साधन है, परंतु स्वतंत्रता के बाद अधिकांश अवधि में सड़क परिवहन को सर्वाधिक प्रोत्साहन मिला। इसके निम्नलिखित में से कौन से कारण है? तो आइए इससे जुड़े कारणों को देखते हैं।
रेल परिवहन परिचालन में सस्ता है पर उसकी संबद्ध पूंजी लागत बहुत अधिक है, यह बिल्कुल सही है। मानव बस्तियों की भौगोलिक विस्तार इतना अधिक है कि केवल रेलवे से ही परिवहन की सारी आवश्यकताओं की पूर्ति की आशा करना वास्तविक नहीं है, यह बिल्कुल सही है। रेल परिवहन की तुलना में सड़क परिवहन के प्रति एकक मीटर टन किलो किलोमीटर लागत सस्ती है, यह बिल्कुल गलत है। रेलवे का स्वरूप अविभाज्य होने के कारण जनता के लिए प्रायः इसका लाभ उठाना उतना सुविधाजनक नहीं होता जितना निजी कारों, बसों और दोपहिया वाहनों से लाभ उठाया जाता है, यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा एक, दो और चार इसमें सही है। फिर से पढ़ते हैं। यद्यपि रेलवे भारत में सबसे अधिक व्यापक परिवहन साधन है, परंतु स्वतंत्रता के बाद की अधिकांश अवधि में सड़क परिवहन को सर्वाधिक प्रोत्साहन मिला है। इसके निम्नलिखित में से कौन से कारण है? तो रेलवे परिवहन परिचालन में सस्ता है पर उसकी संबद्ध पूंजी लागत बहुत अधिक होती है, यह बिल्कुल सही है। मानव बस्तियों को भौगोलिक विस्तार इतना अधिक है कि केवल रेलवे से ही परिवहन की सारी आवश्यकताओं की पूर्ति की आशा करना वास्तविक नहीं है, यह बिल्कुल सही है। रेल परिवहन की तुलना में सड़क परिवहन के प्रति एकक मीट्रिक टन मीट्रिक टन प्रति किलोमीटर कम लागत सस्ती है, यह गलत है। रेलवे का स्वरूप अविभाज्य होने के कारण जनता के लिए प्रायः इसका लाभ उठाना उतना सुविधाजनक नहीं होता जितना निजी कारों, बसों तथा दोपहिया वाहनों से उठाया जाता है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा एक, दो और चार इसमें सही है। सुमेलित करने के लिए दिया हुआ है, आइए देख लेते हैं। रेलवे कोच फैक्ट्री यह है कपूरथला में। व्हील एवं एक्सल संयंत्र यह है बेंगलुरु में। डीजल लोकोमोटिव वर्क्स यह है वाराणसी में और इंटीग्रल कोच फैक्ट्री है पेरम्बूर में। डी ऑप्शन तीन एक चार दो, तीन एक चार दो। फिर से देखते हैं। रेलवे कोच फैक्ट्री है कपूरथला में, व्हील एंड एकल संयंत्र है बेंगलुरु में, डीजल लोकोमोटिव वर्क्स है वाराणसी में और इंटीग्रल कोच फैक्ट्री है पेरम्बूर में। डीजल रेल इंजन बनाए जाते हैं तो बी ऑप्शन हो जाएगा मुड़वाडीह में। डीजल रेल इंजन बनाए जाते हैं कहाँ? तो बी ऑप्शन मुड़वाडीह में। निम्नलिखित राज्य समूहों में से कौन सा है जहाँ यात्री रेल डिब्बे की बड़ी मात्रा में निर्माण होता है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा पंजाब और तमिलनाडु में। निम्नलिखित राज्य समूहों में से कौन सा है जहाँ यात्री रेल डब्बों की बड़ी मात्रा में निर्माण होता है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा पंजाब और तमिलनाडु में। रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ स्थित है? रेलवे स्टाफ कॉलेज तो बी ऑप्शन हो जाएगा बड़ौदा में। रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ स्थित है? तो बी ऑप्शन बड़ौदा में। साल की लकड़ी का उपयोग अधिकतर किस उद्योग में होता है? तो बी डी ऑप्शन होगा रेलवे स्लीपर में। साल की लकड़ी का उपयोग अधिकतर किस उद्योग में होता है? तो डी ऑप्शन रेलवे स्लीपर में।
यहाँ पे गुजरात के कच्छ रूपरेखा मानचित्र में एक दो तीन चार अंकों से दिखाए गए चार रेल जंक्शन क्रमशः है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा मेहसाणा, सुरेंद्रनगर, राजकोट और जूनागढ़। अगला प्रश्न, तीसरी रेल कोच फैक्ट्री स्थापित की जा रही है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा रायबरेली में। तीसरी रेल कोच फैक्ट्री स्थापित की जा रही है कहाँ? तो बी ऑप्शन रायबरेली में। किस रेलखंड का प्रथम सीएनजी ट्रेन शुरू की गई है? तो डी ऑप्शन रेवाड़ी रोहतक खंड पर। किस रेलखंड पर प्रथम सीएनजी ट्रेन शुरू की गई है? तो डी ऑप्शन होगा रेवाड़ी रोहतक खंड पर। निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य ऐसा पहला राज्य बना जहां पीपीपी मॉडल पर रेलवे ट्रैक बनाया गया है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा गुजरात। निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य ऐसा पहला राज्य बना जहां पीपीपी मॉडल पर रेल ट्रैक बनाया जा रहा है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा गुजरात। कोंकण रेलवे के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो बी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। यह कर्नाटक, गोवा, महाराष्ट्र और केरल राज्य से होकर गुजरती है, यह गलत है। बाकी इसकी कुल लंबाई 760 किलोमीटर है, यह बिल्कुल सही है। <clears throat> ये एकमात्र ऐसा रेल मार्ग है जो पश्चिमी घाटों को पार करती हुई गुजरता है, यह बिल्कुल सही है। जो कोंकण रेल निर्माण कंपनी बना बनी उसे सार्वजनिक निगमों के माध्यम से धन इकट्ठा किया, यह भी सही है। तो बी ऑप्शन इसमें गलत है। कोंकण रेल जुड़ा जोड़ता है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा रोहा से मैंगलोर को। कोंकण रेल जोड़ता है किसे? तो बी ऑप्शन रोहा से मैंगलोर को। कोंकण रेलवे में से राज्य के निम्नलिखित समूह समुच्चयों में से कौन से एक को सर्वाधिक लाभ होगा? तो ए ऑप्शन इसका होगा गोवा, कर्नाटक, महाराष्ट्र और केरल। कोंकण रेल से राज्यों के निम्नलिखित समुच्चयों में से कौन से एक को सर्वाधिक लाभ होगा? तो ए ऑप्शन हो जाएगा गोवा, कर्नाटक, महाराष्ट्र और केरल। कोंकण रेल मार्ग नहीं जोड़ता है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा बेलग्राम को। कोंकण रेल मार्ग नहीं जोड़ता किसे? तो ए ऑप्शन बेलग्राम को। निम्न निम्नलिखित दो राज किन दो राज्य रेलवे स्टेशनों को जोड़ने वाली रेल लाइन को यूनेस्को ने धरोहर के रूप में मान मान्यता दी है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा सिलीगुड़ी तथा दार्जिलिंग। निम्नलिखित किन दो रेलवे स्टेशनों को जोड़ने वाली रेलवे लाइन को यूनेस्को ने धरोहर के रूप में मान्यता दी है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा सिलीगुड़ी तथा दार्जिलिंग। भारत के निम्न राज्यों में से कौन रेलवे रेल सेवा से वंचित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा मेघालय। भारत के किन राज्यों में से निम्न राज्यों में से कौन रेल सेवा से वंचित है? तो बी ऑप्शन मेघालय। निम्नलिखित नंबर की राजधानी ट्रेनों में से कौन एक अधिक दूरी तय करती है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बारह तैंतालीस एक त्रिवेंद्रम सेंट्रल। निम्नलिखित नंबर की राजधानी ट्रेन में से कौन एक अधिकतम दूरी तय करती है? तो बारह तैंतालीस एक त्रिवेंद्रम सेंट्रल। निम्नलिखित रेल सुरंगों की लंबाई के अनुसार सही अवरोही क्रम क्या है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा पहला पीर पंजाल, फिर कारबुद, फिर नाथूबाड़ी, फिर बरदेहवादी। ए ऑप्शन फिर से पता है, निम्नलिखित रेल सुरंगों का लंबाई के अनुसार सही अवरोही क्रम क्या है? तो पहला है पीर पंजाल, फिर है कारबुद, फिर है नाथूबाड़ी, फिर है बरबेदवादी। और इसी के साथ यह चैप्टर यहाँ पर समाप्त होता है। अगला चैप्टर हमारा है नौ या वायु परिवहन। इसे हम लोग अगले वीडियो लेक्चर में करेंगे। इस वीडियो लेक्चर को यहीं पर समाप्त करते हैं। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे आपको हमारी यह पहल कैसी लग रही है और आप इसे कितने लाभान्वित हो रहे हैं। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, क्योंकि आपके सपोर्ट की हमें बहुत आवश्यकता पड़ती है और इसी से हम प्रोत्साहित होकर और अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए बनाकर लाते हैं। तो वीडियो में हमारे साथ बने रहें, जुड़े रहें और ज़्यादा से ज़्यादा बार रिवाइज करें ताकि आपका रिवीजन अच्छे से हो सके और आप लोग एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर सकें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।